गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसा कि आप सभी जानते हैं, जब हम किसी संख्या को दूसरी संख्या से गुणा करते हैं तो जो हमारा गुणनफल आता है, वो इन दोनों से या तो बराबर होगा या फिर बड़ा ही होगा। हमेशा कैसा आता है? ज़्यादातर क्या आएगा? बड़ा आएगा। गुणा करने पर गुणनफल बड़ा और भाग करने पर भागफल उनचास को सात से भाग करेंगे, सातु सतु उनचास। तो भागफल क्या आएगा? छोटा आएगा। इन ठीक है? जो इनमें से बड़ी संख्या है, उससे तो छोटा ही आएगा। गुणा करने पर हमें हमेशा बड़ा अंक प्राप्त होता है और भाग करने पर हमें छोटी संख्या प्राप्त होती है। तो ये बात हमें अच्छे से ध्यान रखनी है। गुणा करने पे हमें बड़ा प्राप्त होता है और भाग करने पे हमें छोटा प्राप्त होता है। आप बहुत सारी गुणा करके देख सकते हैं। बारह चौक अड़तालीस, निन्यानवे को नौ से भाग करेंगे, नौ एकम नौ, फिर से फिर एक और अंक आया, नौ एकम नौ, ग्यारह। तो छोटा आया ना, निन्यानवे से तो छोटा नौ से बड़ा आया। तो जो बड़ी संख्या होगी इन दोनों में से, उनमें से उससे छोटा आएगा या बराबर भी हो सकता है। अगर हम एक से भाग करेंगे तो बराबर आ जाएगा। तो गुणा करने पे हम बड़ी संख्या प्राप्त करते हैं और भाग करने पे हम छोटी संख्या प्राप्त करते हैं। ठीक है? भाग करना माना उसके टुकड़े करना। जब हम किसी चीज़ के टुकड़े करेंगे तो छोटे ही होंगे और गुणा करना माना उसको बार बार जोड़ते जाना, उसमें कुछ जोड़ रहे हैं, जोड़ रहे हैं तो वो बड़ा आएगा। ठीक है, अब हमें पता है एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो अब हमें अगर मीटर से सेंटीमीटर में परिवर्तन करना है, एक को क्या बना देना है? सौ बना देना है। तो मीटर से इस तरफ़ जाना है तो गुणा होगी, और जब इस तरफ़ आना है, सौ से किस पे आ जाना है? एक पे, तो हम भाग करेंगे। ठीक है, जैसे हमारे पास है सात सेंटीमीटर, इसको मरी हमें मीटर में परिवर्तन करना है तो सात बटा सौ। अब देखो हमें सौ से एक में जाना है, ठीक है, तो हमें भाग करना पड़ेगा। ठीक है, तो सौ से भाग करो, दो जीरोज हैं, पीछे से दो अंक लगाकर दशमलव लगेगा।
ज़ीरो दशमलव ज़ीरो सात, अब ये किस, क्या बन गए? मीटर। जब हम इधर से इधर जाते हैं तो और भाग भी कर देते हैं तो वो सेंटीमीटर से क्या परिवर्तन हो जाते हैं? मीटर में परिवर्तन हो जाते हैं। अगर हमारे पास है 111 सेंटीमीटर और इसको मीटर में परिवर्तन करना है तो हम भी सेंटीमीटर से कहाँ जा रहे हैं? मीटर, उल्टे चल पड़े हैं। सौ को एक बनाना है, छोटा कर देना है। छोटा करना है तो हमें भाग करना है। 111 बटे सौ, दो जीरोस तो पीछे से दो अंक गिनकर और हम दशमलव लगा देंगे, एक दशमलव एक एक मीटर। ठीक है, आ गया समझ में? तो इसी तरह से हमें करने हैं सारे। अगर हमारे पास है सात मीटर और छियालीस सेंटीमीटर, अब ये तो मीटर ही है, हमें सिर्फ इसको परिवर्तन करना है, सिर्फ सेंटीमीटर को मीटर में परिवर्तन करना है। इसको हम ऐसा का ऐसा छोड़ सकते हैं क्योंकि हमें क्या दिया गया है, मीटर से सेंटीमीटर में परिवर्तन करें, से सेंटीमीटर में परिवर्तन करें। तो ये तो पहले मीटर है, इसको परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमें कोई कहे कि जाकर हम बाज़ार से गए, दो पेंसिल और दो रबड़ ले आए, तो मम्मी ने कहा कि रबड़ तो तुम्हें चाहिए नहीं था, तो रबड़ को परिवर्तन करना है हमें, रबड़ की जगह पेंसिल ले आओ। तो पेंसिल को तो हम घर छोड़ के जा सकते हैं ना, तो उससे परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह इसको परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं है। छियालीस सात तो मीटर रहेंगी, अब छियालीस को क्या करेंगे, सौ से भाग, सात मीटर, और ये क्या हो गया, दो जीरोज हैं, पीछे से दो अंक गिनकर और दशमलव लगा दीजिए। तो अब हो गया सात दशमलव छः चार छः मीटर। ठीक है, ये जो ज़ीरो होता है हमने वैसे ही लगाया होता है ताकि हमारा दशमलव दिखाई दे। तो अब ये ज़ीरो की आवश्यकता नहीं थी और इस मीटर को भी पीछे आ ही रहा है, तो ये हो गया सात दशमलव चार छः मीटर। तो इसी तरह के प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं, मीटर से सेंटीमीटर में परिवर्तन करें, उन प्रश्नों को आपको हल करके और मुझे भेजना है।